नमस्कार लाइब तस्वीरे देख पा रहे हैं पानिपत के टोल से जहां पर कुछी देर में गुर्णाम सिंग चडूनी बस्ताडा चोल से निकल चुके है और कुछी देर में 5-4 मिनट के अंदर पानिपत टोल पर पहुंचेंगे लेकिन इस से पहले एक तस्वीरे हम आपको दिखा रहेंगे कि इतनी भेंकर गर्मी में एक किसान लुध्याना से चले है साइकल पर साइकल यात्रा करके लुध्याना से चले है और सिंग्गू बोडर पर पहुंचेंगे तीन दिन पहले जैसा बताया जा रहा कि तीन दिन पहले ये निकले थे और क्या कुछ कहेंगे क कितनी उमर है आपकी सर चाहनून कहा रद कर यह सरकार तो आठ महीने से आप लगे पड़े हैं अब माननी रियाड मेने आप कहा, साइकिल पे लिए कैसे इरद करवाद होगे? हम करवाएगा, हम ध्री रादा, विश्पाष करवाएगा. आपका इरादा जैसा अब बता रहे हो की दर्ड इरादा है और विश्वाश हमें? तो दिन रात चलते हो साइकिल पे आप देन देन चलेगा रात में रैस्ट करेगा और क्या कुछ से कहना चाहोगे सरकार को कि भी तमाम अब आप तो किसान है कितनी जमीन आपके पाद दो किला जो एकड़ जमीन है दान लगा दिया है अब दान लगाने के बाद फिर किसानन अंदौलन की आपने तैयारी कर ली पिर भी दो लो पहूंश रहे हैं पहले आसा दौलन में पाद में फिर अंदौलर में जा रह confess हैं दान लगा कैंद हैình तो खाना होणा कहा काते हो तो बच्चे हैं अब की वो क्या करते हैं सामिल होते हैं सामिल होते हैं खेती करते हैं समालते हैं खेती तो ये थे लुध्याना से चले हैं करीब सतर साल बातर साल इनकी उमर है और साइकल यात्रा इतनी भैंकर गर्मी में तप्ति गर्मी में साइकल यात्रा करके ये लुध्याना से चलके आथ तीसरे दिन पारिपट टोल पर पहुंचे हैं और आपको बताना चाहेंगे कि टोल से हम आपको दिखाएंगे लेकिन आपको बताना चाहेंगे कि थोड़ी लेर के बाद गुर्णाम सिंग तडू ने पहुंचने वाले हैं कॉंग्रेस पर कॉंग्रेस पार्टी पर सरकार पर क्या सवाला जवाब होते हैं वो तमाम तस्विर हम आपके बीच में फिर लाएकर हाज रहोंगे फिलाल करें बहुत बहुत शुक्रिया जन्यवाद